नमस्कार दोस्तों, तो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं विंड फार्म के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं विंड फार्म के बारे में डिटेल्स में जानकारी।
सब्सक्राइब कीजिए NANDASANA HARDIK चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को, उससे आपको सबसे पहले मेरी न्यूज़ मिलती रहे।
तो सबसे पहले हम बात करें यहाँ पे तो विंड फार्म। विंड फार्म यानी कि जहाँ पे मैं बात करूँ यहाँ पे तो काफी ऐसी जगह है जहाँ पे घुमावदार पवन आता है, यानी कि मैं बात करूँ तो पवन विंड एनर्जी, जहाँ पे विंड एनर्जी सबसे ज्यादा मात्रा में मिलने की संभावना है वहां पे विंड विंड टरबाइन को स्थापित किया जाता है। और वो स्थापित की हुई जगह को काफी सारे ऐसे विंड टरबाइन है उसको स्थापित किया जाता है एक जगह पर, तो उस जगह को यहाँ पे हम Wind Farms कहते हैं। तो ये एक शॉर्ट सा सिंपल सा टर्म था, लेकिन उसके बारे में मैं आगे आपको यहाँ पे बताऊँ तो काफी सारी ऐसी जगह रहती है जहाँ पे विंड फार्म में बात करें तो ऐसी जगह जहाँ पे विंड एनर्जी सबसे ज्यादा मात्रा में मिलती है और काफी सारे ऐसे विंड टरबाइन को एक साथ में खड़ा किया जाता है, उसको वहां पे स्थापित किया जाता है और एक स्ट्रक्चर खड़ा करके उस जगह को पूरा एक कवर किया जाता है, उसको यहाँ पे विंड फार्म कहते हैं। तो उस विंड फार्म को उपयोग में यहाँ पे बात करूँ तो इलेक्ट्रिक विंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए होता है और वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक एनर्जी को डायरेक्टली यहाँ पे ग्रिड सप्लाई के साथ में कनेक्ट किया जाता है। तो इस तरह का एक विंड फार्म का स्ट्रक्चर रहता है। अभी हम आगे बात करें तो यहाँ पे types of wind farm. Types of wind farm में देखने जाए तो यहाँ पे सबसे पहला टाइप रहता है वो यहाँ पे हमारा onshore wind farm. Onshore wind farm के बारे में आपको यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ। तो ऑनशोर ऑनशोर विंड फार्म यानी कि जो समुद्र तट है उसकी जो लेवल है उससे अप या फिर कोई पहाड़ वाली जगह है तो उसके ऊपर जो विंड टरबाइन को स्थापित किया जाता है उसको यहाँ पे ऑनशोर विंड फार्म कहा जाता है। ये सिंपल सा टर्म है। उसके बाद हम बात करें यहाँ पे तो नेक्स्ट, तो यहाँ पे ऑफशोर विंड फार्म है। ऑफशोर विंड फार्म की बात करूँ तो यहाँ पे समुद्र सपाटी के तट से कोई ऐसी एक योग्य इक्वल जगह पे जो जहां पे विंड विंड फार्म है उसको स्थापित किया जाता है, उसका स्ट्रक्चर खड़ा किया जाता है, उसको यहाँ पे ऑफशोर विंड फार्म कहा जाता है। सिंपल सा और स्वीट सा ये टर्म है ऑफशोर विंड फार्म का। ऑनशोर विंड फार्म यानी कि जो पहाड़ वाली जगह है या फिर समुद्र तट की काफी हाइट पे बनाया जाता है उसको onshore wind farm. Offshore wind farm की बात करूं तो यहाँ पे जो समुद्र सपाटी की तट है उससे योग्य यानी कि कुछ ही थोड़ी सी हाइट पे बनाया जाता है उसको यहाँ पे ऑफशोर विंड फार्म कहा जाता है। और अभी हम बात करें यहाँ पे तो shore line wind farm. Shore line wind farm यहाँ पे सिंपल सा और स्वीट सा है, जिसको हम बताएं तो यहाँ पे समुद्र तट की सपाटी के पास में जो विंड फार्म को स्थापित किया जाता है, स्ट्रक्चर बनाया जाता है, उसको शोर लाइन विंड फार्म कहा जाता है। तो अब ये तीनों का डेफिनेशन मैंने आपको बता दिया। इसको मैं सिंपल सा सिंगल वर्ड में बताऊं तो ऑनशोर यानी कि समुद्र सपाटी से काफी हाइट पे, ऑफशोर विंड फार्म यानी कि समुद्र सपाटी से थोड़ी सी हाइट पे या फिर उसके इक्वल, और शोर लाइन विंड फार्म यानी कि समुद्र सपाटी के तट पर जो स्थापित किया जाता है उसको शोर लाइन विंड फार्म कहा जाता है। ये सिंपल से तीनों टाइप्स थे। उसके बाद हम बात करें आगे यहाँ पे तो आपको बताऊंगा एडवांटेजेस, यानी कि विंड फार्म के काफी सारे ऐसे एडवांटेजेस है जिसके बारे में हम बात करें तो coastal use of coastal unused land, यानी कि ऐसी जो बिन उपजाऊ जमीन है उसको यहाँ पे विंड फार्म स्थापित करके उसको बेस्ट बेनिफिट बनाया जाता है। जिसको कुछ भी यूज में वो लैंड नहीं यूज में आ रही है तो यहाँ पे एक विंड फार्म का स्ट्रक्चर बना के उसको विंड एनर्जी से इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्ट करने के लिए उस लैंड को यूज में लिया जा सकता है। उसके बाद हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट तो यहाँ पे power can be generate to some extent by a single wind turbine, यानी कि काफी ये जो विंड टर्बाइन है उसकी मदद से काफी सारी ऐसी हाई पीक लेवल पे यहाँ पे पावर को जनरेट किया जाता है सिंगल लाइन में। उसके बाद बात करें तो works with a large number of unit in the wind farm, यानी कि काफी सारे ऐसे विंड टर्बाइन रहेंगे एक साथ में 100, 150, 200, तो सभी को एक साथ लार्ज नंबर में यहाँ पे यूनिट एक साथ विंड फार्म में यूज में लिया जाता है। अभी नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ तो so a good amount of power can be generate and power can be fitted to the grid system through a single line, यानी कि काफी सारे ऐसे टर्बाइन से पावर उत्पन्न होता है विंड विंड एनर्जी से इलेक्ट्रिक एनर्जी में काफी सारे ऐसे विंड टर्बाइन रहेंगे, उसको सिंगल लाइन में यानी कि एक ही फीडिंग सिस्टम की एक फीड लाइन पे डायरेक्टली सभी को कनेक्ट करके एक साथ में फीड किया जाता है ग्रिड सिस्टम के। अभी हम बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा है मेंटेनेंस इज रिलेटिवली लो। तो मेंटेनेंस के बारे में बात करूँ तो हाइड्रो, न्यूक्लियर या काफी सारे ऐसे पावर प्लांट है जिसकी रिस्पेक्टिव में यहाँ पे विंड Wind Power Plant में यहाँ पे मेंटेनेंस रिलेटिवली लो है। उसके बाद the atmosphere is not polluted, यानी कि जो पॉल्यूशन है वो यहाँ पे एटमॉस्फेयर में पॉल्यूशन Wind Power Plant की मदद से बिल्कुल नहीं होता है। उसके बाद बात करें तो number of staff for wind farm management should be less, यानी कि यहाँ पे काफी सारे दूसरे पावर प्लांट है उसके रिस्पेक्टिव में यहाँ पे Wind Power Plant या विंड फार्म में यहाँ पे काफी कम स्टाफ मैनेजमेंट की जरूरत पड़ती है क्योंकि वो सब कुछ ऑटोमेशन के ऊपर रहता है। तो ये पूरा का पूरा एडवांटेजेस थे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल NANDASANA HARDIK को यहाँ पे मत भूलिएगा। अगर आपका कोई सुझाव है तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर दीजिए, मैं उसका आंसर आपको जल्द से जल्द दूंगा।